Hello friends, welcome to our YouTube channel E Bole To English. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं idioms and phrases की, जो कि आपको पता होगा हमारे idiom with origin की सीरीज़ लगातार चली आ रही थी। तो आज हमारा उसी का नेक्स्ट पार्ट है, जिसमें हम लोग idiom का मीनिंग उसके origin से याद करेंगे, यानी वो idiom बना कैसे, उसके पीछे की स्टोरी क्या है, वो सारी बातें हम लोग क्लियर करेंगे। तो चलिए, हमारा सबसे पहले idiom दे रखा है गेट the sack, जिसका मीन्स होता है to be dismissed suddenly from a job, यानी किसी एक जॉब से अचानक निकाल दिए जाना, डिसमिस कर दिए जाना, उसे हम लोग कहते हैं गेट the sack. तो फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं idiom का जो हमारा मीनिंग होता है वो उसके मीनिंग से बिल्कुल अलग होता है, क्योंकि उसके पीछे एक लंबी स्टोरी होती है। तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं get the sack. Get means आप लोगों को पता होगा प्राप्त होना, मिलना। और बात करें सैक की, तो सैक का मीन्स यहाँ पर होता है बोरे से, या फिर कह सकते हैं थैला जो होता है उसे हम लोग कहते हैं सैक, या फिर जो बोरा होता है उसे भी हम लोग सैक कह देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग इस idiom की origin की बात कर लेते हैं, यानी इसके पीछे की स्टोरी क्या है, तो उसे हम लोग एक पिक्चर के थ्रू समझेंगे। तो चलिए उसे देख लेते हैं हम लोग। तो फ्रेंड्स, यह idiom उस समय का है जब वर्कर्स यानी जो मजदूर होते थे वे अपने सारे सामान व औजारों को एक थैले में भरकर ले जाते थे, या कह सकते हैं सैक का मीन्स यहाँ पर थैले से या फिर बोरे से होता था। और आपको पता होगा पास टाइम में जो वर्कर होते थे वे अपने सारे टूल्स को एक बोरे में भरकर काम पे ले जाते थे। और जब भी वे वर्कर्स कहीं पर नई जॉब की शुरुआत करते थे तो अपने सैक को बिल्डिंग में उस जगह पर रखते थे जहाँ पर सबसे ज़्यादा सेफ़ हो। तो कहीं ना कहीं वो अपने सैक को बिल्डिंग में बॉस के ऑफिस में रखते थे, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा सुरक्षित स्थान होता था। और जब वे पूरा दिन काम कर लेते थे और दिन के लास्ट में अपने पूरे औजार को इकट्ठा करते थे और फिर वापस सैक में रख कर के चले जाते थे। और कहीं ना कहीं जब कोई बॉस किसी वर्कर के काम से खुश नहीं होता था तो वो क्या कर देता था, उनका जो सैक होता था उनका सैक उन्हें दे देता था। तो फ्रेंड्स, इस idiom का भी origin यहीं से बना था। कहीं ना कहीं किसी वर्कर को यदि उसका थैला यानी जो उनका सैक है उसे वापस मिल गया तो वो इंडिकेट करता था कि जो उनका मालिक है वो उनके काम से खुश नहीं है और उसने कहीं ना कहीं उसे इस जॉब से क्या कर दिया है, डिसमिस कर दिया है और उन्हें अब एक नई जॉब की तलाश कर लेनी चाहिए। तो इस idiom का भी origin यहीं से बना था। I hope आपको idiom का origin समझ में आ गया होगा, यानी कहीं ना कहीं गेट the sack, आपको अपना बोरा मिल गया तो कहीं ना कहीं आपको वहाँ से क्या कर दिया गया है, उस काम से, उस जॉब से डिसमिस कर दिया गया है। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट idiom की बात कर लेते हैं, जो कि दे रखा है Gall एंड wormwood, जिसका मीनिंग होता है हेटफुल, या फिर कह सकते हैं बिटरनेस एंड रिजेंटमेंट, यानी कोई चीज़ जो कैसी हो, बहुत ज़्यादा हेटफुल हो या फिर बिटरनेस हो, यानी बहुत ज़्यादा कड़वाहट हो उसमें, और रिजेंटमेंट का मतलब होता है क्रोध हो, तो कहीं ना कहीं उसे हम लोग कहते हैं Gall एंड wormwood. तो कहीं ना कहीं आप इसका मीनिंग समझ रहे होंगे, कहीं ना कहीं क्रोध के सेंस से निकल रहा है, कहीं ना कहीं घृणा के सेंस से निकल रहा है। तो चलिए हम लोग इस idiom के origin की बात कर लेते हैं, यानी जो हमारा idiom दे रखा है Gall एंड wormwood, ये बना कहाँ से है, तो इसे हम लोग एक पिक्चर के थ्रू समझेंगे। तो चलिए उसे देख लेते हैं।
तो friends, gall the wormwood idiom का origin, जैसा कि आपने अभी idiom पढ़ा, सबसे पहला वर्ड हमें मिला गाल। तो कहीं ना कहीं गाल का मीन्स यहाँ पर पित्ताशय से है, जिसे हम लोग Gall ब्लैडर भी कहते हैं। तो Gall ब्लैडर का पहला वर्ड ले लिया गया गाल, जिसका मीन्स क्या है, पित्ताशय। और आपने कहीं ना कहीं ये भी सुना होगा कि पित्ताशय से पित्त रस निकलता है, जो कि कैसा होता है, बिटरनेस होता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर गाल का मीन्स बिटरनेस से है। और हमारा सेकेंड वर्ड मिला था हमें wormwood. तो कहीं ना कहीं wormwood का मीन्स होता है एरोमेटिक प्लांट से, जो कि कैसा होता है, सुगंधित पेड़ होता है। और कहीं ना कहीं इसका यूज़ मेडिसिन बनाने में किया जाता है, जो कि स्वाद में कैसा होता है, बिटर होता है। तो कहीं ना कहीं wormwood यानी जो हमें प्लांट मिला वो भी बिटर है, और कहीं ना कहीं जो हमारा गाल है और उससे जो पित्तरस निकल रहा है कहीं ना कहीं वो भी बिटरनेस है, यानी कड़वाहट उस पर भी है। तो कहीं ना कहीं लोग इनसे क्या करते थे, घृणा करते थे, और कहीं ना कहीं ये बिटरनेस एंड रिजेंटमेंट का स्वाद यानी कह सकते हैं रिजेंटमेंट का हमारा मीनिंग देता था। तो I hope आपको इस idiom का origin समझ में आ गया होगा, यानी Gall the wormwood का मीन्स क्या हो जाएगा, हेटफुल। तो इस प्रकार हमारे जो दो idiom की जो यानी दो या हमारी जो थ्री idiom की सीरीज़ थी उसका पार्ट हमारा यह समाप्त हो चुका है। तो आगे हम लोग कुछ idiom की बात origin से नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।